कि नमश्चार दोस्तों हमारे चला है है अच्छान में फिर आपका स्वागत अँगये कि है और मैं हूँ आपका दोस्त राहुल हम अपको आफी टाइम से विडियो पना रहे हैं आई-पी उनिवरसीटी के एंट्रेंस एक्जाम को लेखे डेली उनिवरसीटी के एक टेंशन ये भी आ चुकी है कि इतना नया प्रैटन हम पर स्टड़ी करना है कर रहे है इतने टाइम से और नएने टॉपिक हम पढ़ ले तो कौन से टॉपिक में से ज़्यादा कॉशन्स आएंगे जनरल अवेरनेस में में रहो क्या-क्या पढ़ना है इंग्लिश का लेवल कैसा होगा और और कितने में कोशन्स करेंग करू कि में अच्छा स्कोर मिल जाए और एक अच्छा कॉलेज मिल जाए यह बहुत टाइम से बहुत बच्चों का doubt बन चुका है और इस doubt को आज मैं आपके साथ discuss करके clear करूँगा और आपको कुछ ऐसी secret tips और कुछ important tips में आपको दूँगा जो आपके exam में कही न कहीं आपको help जरूर करेगी तो फ्रेंट जल्दे स्टाइट करतें इस वीडियो को आईपी उनिवरसिटी का computer based test जो आप attempt करने जा रहे हैं उसमें आपको 150 minutes दिये जाएंगे जिसके अंदर 400 marks of question paper आएगा total number of question रहेंगे 100 और हर एक गलत answer पे आपको one mark का deduction हो जाएगा तो यहाँ पे मैंने कुछ points पहले से ही आपके लिए लिखे हैं सबसे पहला है understanding the pattern of exam अब देखो आप जब इस वीडियो में discussion कर रहे हैं exam के बारे में तो एक common exam के बारे में बात कर रहा हूँ जैसे कि बहुत सारी बच्चे हैं जो BBI exam दे रहे हैं वो भी इस वीडियो को देख रहे हैं BCA वाले भी देख रहे हैं BJMC वाले भी देख रहे हैं कि ब्रॉशर में मिल जाएगा आपको IPU की वेबसाइट से डाउनलोड करना में आपको description में भी दे दूँगा तो उसमें आपको डिटेल थोड़ा मिल जाएगा कि आपको exam के pattern में किस portion की कितनी वेटेज होती है वैसे काफी सारे exam में 25-25% के portion में चार सेक्षन में डिवाइड करते हैं exam को अब जो pattern है उसको हम कैसे रीड करेंगे कि four part में section को divide किया गया है तो जब आप अपने exam को attempt करोगे तो आपको सबसे पहले यह सूचना है कि मैं किस section को attempt करूँ जिसमें मेरे को confidence built-up वाली feel आ जाए क्योंकि हम क्या करते हैं कभी-कभी जैसे हमारे सामने question आये और हमने सब को randomly click करके खोलना शुरू कर जिससे हमारा जो दर था पहले exam को लेके वह और जादा पढ़िया क्योंकि कुछ ऐसे भी question होंगे जो आप देखो कि जो आपको पहले idea नहीं होगा और कुछ असे question होगे जिनके बारे में आपको अच्छे सा idea है अगर आपको अच्छे सा idea है फिर भी कहीन आपको mind में यह आ जबड़ करना है जिसमें आप जाधा confident feel करते हो confident in the sense की देखो अब यह वह एक्जाम पर है नहीं कि आपने एक रात पहले पढ़े के जाके इस exam का जो काईदे से तयारी होती है वो three months पहले आपको तयारी करने होती है पर बोर्ड की कारण कई सारे बच्चे एक महीने में भी इसकी तयारी कर लेते हैं तो हमारे पास minimum एक महीने की तयारी इस exam को क्रेक करने के लिए अच्छे rank लाने के लिए बहुत जरूरी है इसके ब पूचे गए हैं और क्या खास रहा है उस पैटर में कौन से section में सब ज़्यादा कोशन पूचे गए हैं वो आपको अबजब करना है अपने अपने exam में focus on strength आपको सिर्फ उसी section में सब ज़्यादा focus करना है जिसमें आप strong रहे हो आपने practice बहुत अच्छी कर रही है उसी को स सब्सक्राइब करें कि मेरे को एक स्कोर मिल जाए बस तो अगर आप exam को qualify नहीं करते हो low rank लाना अलग बात है not qualified student को कहीं पे भी admission नहीं मिलेगा किसी भी quota में admission नहीं मिलेगा और किसी भी तरीके से admission नहीं मिलेगा इवन आपके पास अगर low rank है तो कहीं ने कहीं chances बन जाते हैं अलग-अलग सबसे बड़ा पॉइंट है कि अगर हम एक्जाम देने जा रहे हैं तो हमें ऐसा तो नहीं है कि 100 कोशन नहीं आते हैं और आते हैं तो अच्छी बात है अपने प्रेक्टिस बहुत अच्छी से करें होगी पट कुछ ऐसे भी student है खुद को भी बोलू तो मैं भी शायद साधे कोशन आंता ना कर पाऊं पट कहीना कहीं मैं रिस्क लेना जरूर चाहूंगा बट यहां पर इस फैक्टर हमें केल्कुलेट करने के हमें रिस्क कैसे लेना है क्योंकि कुछ कोशन ऐसे हुते हैं जिनका कुछ आइडिया ही नहीं आपको हाथ पैर के बारे में कुछ पता ही और जैसे मैं आप बोलू, reasoning है, reasoning में आप जल्दी से gas work नहीं कर सकते, क्योंकि वो logical questions है, उसमें concept उसमें trick है, but English जैसे section हो गया, general awareness जैसे section हो गया, यहां पर आपका media apparatus या फिर जिस भी apparatus को आप exam देने जा रहे हो, जो आपका specialized subject है उसमें कही न कहीं कुछ questions ऐसे आते हैं जिनको आप relevant कर पाते हो गैस वर्क आपको उसी का करना है जिसमें आपको लगता है कि भाई कहीं न कहीं मैंने पड़ा है subconscious mind में आपको कहीं न कहीं feel आ रही है कि हो सकता है क्योंकि अगर आपने बहुत एक लंबी chain मना दी guess work की और लगातार आपने 10 questions negative कर दिये या फिर लगातार आपने 15 questions गलत attempt कर दिये और आपने ये सोचा कि attempt करना ही बहुत बड़ी बात होती है और attempt करना है मेरको maximum questions तो यहाँ पे questions attempt करने का competition नहीं हो रहा है यहाँ पे questions correctly mark करने का competition हो रहा है तो आपको negative marking मैंने लिखा भी है avoid negative marking आपको बिल्कुल avoid करनी है एक number की भी negative marking आपको कम सकम thousand rank नीचे धगेज सकती है इतने large हमारे scale होते है ranking order decide करने के लिए तो आपके marks बहुत जादर dependent है और यहाँ पे आपको ध्यार रखना है कि guess work आपको उसी में करना है जहाँ आपको subconscious mind में थोड़ा बहुत feel आ रहा है कि शायद यह हो सकता है और मैं इसके बारे में थोड़ा बहुत जानता हूं तो वहाँ पे आप guess work कर सकते हो बाकि जिस question के बारे में आपने कभी सुना है नहीं है उसको आपको टच भी नहीं करना और इसमें कोई गुराई भी नहीं है अगर आपने उसको अटेम्ट नहीं करा तो at least आप minus में जाने से तो बच गए और कुछ important points है जो मैं आपके साथ डिसकर्स करता हूं जैसे कि अभी डेली उनिव सब्सक्राइब करते हैं पर मैंने बहुत सारे स्टूरेंट से रिव्यू लिए एक्जाम का तो उन्होंने बोला कि ऐसा कुछ भी नहीं आया है सिर्फ जनल अवेर्नस आया हुआ था बहुत सारा current affairs बरका था बहुत सारा और English के कुछ कोशन से सेम जब मैं डियू जैट के स् कुछ ऐसा ही कहना था कि सर्फ जो रिजलिंग वाला पार्ट है उसमें इतने ज्यादा कोशन नहीं आया थे बस सीटिंग ओर्डर की कोशन आयते कुछ और सीकुन सीरीज की कोशन थे क्लासिफिकेशन के एक दो कोशन आय थे बट कहीं पे भी उनको बहुत हार्ड लेविल की रिजलिंग देखने को नहीं मिली बट वहाँ पे ज्यादा फोकस किस पर रहता था जनरल अवेर्नेस के उपर जनरल अवेर्नेस एंड करेंट अफेर्स बहुत ज्यादा आया है एक्जाम में ब्यूंड एक्सपेक्टेशन और मैंने एक फोल क्रेट कहता भी थोड़े दिन उसमें काफी सारे स्टूड़ें ने बोला है कि बैड एक्जाम गया है तो वहां पर कहीना कही एक ही रीजन है कि आपकी या तो प्रैक्टिस नहीं थी या फिर अपने जेनरल अवेर्नेस वाले सेक्शन को प्राइटी नहीं दी क्योंकि हम कहीना कही डर जाते हैं लॉजिकल रिजनिंग मैट आगया है अब आपको मैट पढ़नी पढ़ेगे और उसकी प्रैक्टिस करना सबसे पहले जरूरी है अब यहीं पर हम अपने प्रॉब्लम्स को आगे ब्रख देते हैं और अपने स्ट्रॉंग पॉइंट्स को पीछे कर देते हैं अब आपको लग रहा होग करना है और जनरल अवेर्नेस में आपको मैक्सिमम पॉइंट्स की स्टडी करनी है जनरल अवेर्नेस मतलब जो अवर्ट इवेंट्स हो रहे हैं और नेम अफ दे प्राइम मिनिश्र आफ अधर कंट्री और कैपिटल के नाम याद रखना और किस स्पोर्ट्स में किस प्लेयर कर सकते हैं तो इसमें प्रोड़ी ज्यादा बढ़ जाएगी और आप ज्यादा कवर कर सकते हैं आपका जो एप्टिट्यूड वाला पार्ट है उसको अच्छे से पढ़ो और जनल अवेर्नेस को थोड़ी प्राइटी दो क्योंकि आने वाले एक्जाम्स में आपका जो भी डेली उनिवर्शेटी का स्कूल ऑफ जनलिजम गाएग्जाम होने वाला है उन स्टूडेंट्स को भी मैं यही बोलूँगा कि आप अपने जीएस वाले सेक्शन पे ज्यादा से ध्यान दोर अपने वोकेबिलरी को स्ट्रॉंग करो वोकेबिलरी और अपना जनल अवेर्ने इन दोग पॉइंट्स को ज़्यादा स्ट्रॉंग करके चलो और इसके बाद मैं आप सबसी यह बोलना चाहता हूं कि एक्जाम तो आएगा जाएगा और हम स्कूर भी लेंगे कॉलेंगे अभी तो मैं आपको बहुत सार इंफॉर्मेशन देने वाला हूं उनिवर्शेटी क इस एक्जाम को देने शे पहले आपको बिल्कुल काम रखना और एक रात पूरा जगना तो आज रात को मैं पढ़ ने हूँ जितना हुआ उसको अच्छे से आप एक दिन पहले कवर कर लो रात को बढ़ी आसी निंद लो अपनी चाहें Cynthia मूवी देख सकते हो अपनी कोई फेवरेट या फिर कोई मोडिवेशनल मूवी देखो और अराम से अपनी नींद पूरी करके सुबह उठके किताब खुरने के कोई जोरत नहीं है जाके डिरेक्टली एक्जाम देदो अपना और सब कुछ अच्छा होगा और बहुत बढ़िय होगा व्फेर वीडिव आपको अच्छी लगई होगी अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो जरोख किजिए और इन पोईट्स को जरूर करना अगर आपको कोई भी डाट है को है तो कमेंट सेक्षिन में जरूर पूछीये और बने रहे हैं हमाहारे चलने है एक्डि थेंक यू सो मुच